अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ you. तो साथियों कैसे आप? अब यहाँ पे आज की जो हमारी क्लास रहेगी, आज हम जनरल क्लास करेंगे, लेकिन ये जो क्वेश्चंस हम करेंगे किसी न किसी एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चंस है, सारे के सारे जो है सिलेक्टेड क्वेश्चंस है। यहाँ पे अगर मैं बात करूं आज के इस क्लास की, इसमें हम जीके और जीएस के 30 क्वेश्चन करेंगे, 30 प्रश्न करेंगे। लेकिन आप सब लोगों को मैं टारगेट देता हूं, हाँ कान खोल के सुनिए, आपको मैं टारगेट देता हूं कि 30 आउट ऑफ 30 आपको देना है। यहां पे देखते हैं कि आप में से कितने लोग यहां पे 30 आउट ऑफ 30 दे पाएंगे। एक भी क्वेश्चन जो है आपको मिस नहीं करना है, स्किप नहीं करना है, क्योंकि आज के जो क्वेश्चंस की लेवल है बिल्कुल बेसिक लेवल के क्वेश्चंस है। और यहाँ पे जनरल कुछ बातें कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, सबसे पहले प्रश्न की अगर मैं बात करूं, name the longest river of the world. आपको बताना है कि वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट रिवर कौन सा है इनमें से, नील, इंडस, ब्रह्मपुत्रा या नन ऑफ these. तो यहां पे अगर मैं बात करूं लॉन्गेस्ट रिवर की, तो वो कौन सा है, वो है नील रिवर। ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है, ठीक है ना। तो ए पार्ट इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, that is question number 2 की अगर मैं बात करूं, Arjun award was started in. तो देखिए सबसे पहले आपके लिए यहां पे होमवर्क आ गया, आपको बताना है जो अर्जुन अवार्ड है ये किस फील्ड में दिया जाता है, इसका संबंध किसके साथ है, वो आप लोग मुझे बताओगे। लेकिन यहां पे आपके, आपको क्या बताना है, आपको ये बताना है जो अर्जुन अवार्ड है ये देना कब से स्टार्ट हुए, 1947, 1975, 1961 या 1457। तो अर्जुन अवार्ड की अगर मैं बात करूं, इसको देना स्टार्ट कब से हुआ, तो सी पार्ट यहां पे हमारा राइट आंसर होगा, 1961 हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, that is question number third की अगर मैं बात करूं, तीसरे प्रश्न की अगर मैं बात करूं, at sunrise and sunset sky near the sun, यहां पे कहां चले गए, वेट कर लीजिए थोड़ा बहुत, देखिए यहां पे हम आ चुके थे। क्वेश्चन क्या कह रहा है, at sunrise and sunset the sky near the sun looks red due to. तो आपने देखा होगा जब सन जो है सेट होता है और राइज होता है, ठीक है ना, यानी कि जो सूरज जो है जब आता और जाता है, तो उस समय आपने एनालाइज किया होगा जो स्काई होता है, आसमां का जो कलर होता है वो सन के आसपास जो है रेड कलर का हो जाता है, ठीक है ना। एट सनराइज एंड सनसेट जो स्काई है वो जो है सन के आसपास जो है लाल दिखाई देता है। लेकिन क्यों, इसकी वजह क्या है, इसके पीछे का राज क्या है, कारण क्या है? Due to dispersion of light, due to scattering of light, due to refraction, reflection of light या due to refraction of light. तो इसके पीछे का जो कारण है, जो वजह है, वो है scattering of light, that is B part हमारा राइट आंसर होगा। ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है।
इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number four की अगर मैं बात करूं, चौथे प्रश्न की अगर मैं बात करूं, स्काई लुक्स ब्लू ड्यू टू, तो आपने देखा होगा जो है आसमां का रंग किस तरह से है, सबको पता है, ये जो है ब्लू कलर का है, ठीक है ना। लेकिन क्यों, वजह क्या है इसकी? Scattering of light, because of reflection of light, या बोथ स्कैटरिंग ऑफ लाइट या रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, या ड्यू टू मोशन। तो अगर मैं बात करूं आसमां का जो रंग है, आसमां का जो कलर है, स्काई का जो कलर है, ब्लू जो है वो है because of scattering of light, ठीक है ना। अगर ये इफेक्ट नहीं होता तो आसमां का, स्काई का जो कलर है वो किस तरह से होता, वो ब्लैक होता, यानी कि हमें कुछ दिखाई नहीं देता। ये आपको याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number five की अगर मैं बात करूं, every atom contain dash type of charged particles. आपको बताना है कि एटम में कितने चार्ज्ड पार्टिकल पाए जाते हैं, फोर, फाइव, टू या थ्री। तो यहां पे अगर मैं बात करूं एटम की, तो इसमें जो है दो प्रकार के पॉजिटिव चार, चार्जेस जो है देखने को मिलते हैं, एक सॉरी दो प्रकार के चार्जेस जो है इसमें देखने को मिलते हैं, एक तो पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव, ठीक है ना। ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना, ये दो चार्ज, चार्ज पार्टिकल जो है एटम में होते हैं, एक पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number six की अगर मैं बात करूं, which gas is used by plants in photosynthesis. तो आपको पता है जिस तरह से जो प्रोसेस है फोटोसिंथेसिस, ये पॉइंट आपको याद रख लेना है, प्लांट्स जो होते हैं वो अपना फूड किस प्रोसेस से तैयार करते हैं, वो अपना फूड जो है फोटोसिंथेसिस से तैयार करते हैं, ये आपको पता है। यानी कि जो प्लांट्स है वो अपना फूड जो प्रिपेयर करते हैं वो प्रिपेयर किससे होता है, किस इफेक्ट की वजह से होता है, किस प्रोसेस की वजह से होता है, because of photosynthesis. इसमें क्या होता है, इसमें सनलाइट का यूज होता है, ठीक है ना। और जो है ये आपने फोटोसिंथेसिस पढ़ी होगी, यहाँ पे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। इसमें जो वाटर भी जो है रूट्स के जरिए से वो लेता है और यहाँ पे जो है अपना फूड प्रिपेयर करता है ड्यू टू क्लोरो, क्लोरोफिल। इस तरह से जो है जो लीव्स में पाया जाता है, इसकी वजह से क्या होता है, सनलाइट ऑब्जॉर्व होती है और यहाँ पे फोटोसिंथेसिस की वजह से यहाँ पे जो है ग्लूकोज तैयार हो जाता है, जो कि किसका फूड है, प्लांट्स का फूड है। और उसकी फार्मूला क्या है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। लेकिन यहाँ पे आपको बताना है जब प्लांट्स अपना जो है फूड प्रिपेयर करते हैं यानी कि फोटोसिंथेसिस करते हैं तो वो कौन सा गैस यूज करते हैं, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन या नाइट्रोजन ऑक्साइड। तो यहां पे अगर मैं बात करूं, जब प्लांट्स फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करते हैं, अपना फूड तैयार करते हैं, तो उस समय उन्हें कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत पड़ती है जो उनको एटमॉस्फेयर से मिलता है, और वो क्या छोड़ते हैं, वो ऑक्सीजन छोड़ते हैं।
और ये ऑक्सीजन जो है हमारे काम आता है। तो ये आपको याद रख लेना है, ठीक है ना। कभी कभार ऐसा भी पूछा जाता है कि प्लांट्स क्या इनहेल करते हैं और क्या एक्सहेल करते हैं। इनहेल वो कार्बन डाइऑक्साइड करते हैं और एक्सहेल वो ऑक्सीजन करते हैं, ये आपको याद रख लेना है। लेकिन अगर मैं शाम के वक्त की बात करूं तो उस समय जो प्लांट्स है वो क्या करते हैं, वो इनहेल ऑक्सीजन करते हैं और एक्सहेल ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड करते हैं। इसलिए कहते हैं कि रात के समय दरख्त के आसपास नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि वहां पे जो है कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन ज्यादा होती है, दैट इज वाई वहां पे जो है बैठना खतरनाक हो सकता है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सातवां प्रश्न यहाँ पे क्या कह रहा है, which of the following is a liquid metal. आपको बताना है कि इनमें से लिक्विड मेटल कौन सा है, पेट्रोल, लेड, मर्क्यूरी या गोल्ड। तो यहां पे अगर मैं बात करूं सी पार्ट की, दैट इज मर्क्यूरी हमारा राइट आंसर होगा, ये आपको याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ, दैट इज आठवें प्रश्न की अगर मैं बात करूं, which of the following is the heaviest ray. आपको बताना है कि इनमें से हेवीएस्ट रे कौन सी है, कॉपर, गामा रे, एक्स रे या अल्फा रे। तो प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, अच्छी तरह से आपको याद रखना है। अगर मैं हेवीएस्ट रे की बात करूं तो वो है alpha ray, that is D part हमारा राइट आंसर होगा। और एक्सरे की खोज किसके द्वारा की गई है, रॉन्टजन के द्वारा की गई है, ये भी आपको याद रख लेना है, ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न की अगर मैं बात करूं, that is question number nine की अगर मैं बात करूं, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, which vitamin gives strength to bones. आपको बताना है कि हड्डियों को मजबूती किस विटामिन से मिलती है, vitamin D, vitamin A, vitamin C या विटामिन ई। देखिए ये जो चार विटामिन है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट विटामिन है, इसके रिगार्डिंग बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहले आपको याद रख लेना है, अगर मैं विटामिन ई की बात करूं, इसे जो है ब्यूटी विटामिन के नाम से जाना जाता है। और विटामिन सी की अगर मैं बात करूं, इसे एस्कॉर्बिक एसिड के नाम से जाना जाता है और इसकी डिफिशियंसी की वजह से स्कर्वी डिजीज होती है। और यहां पे अगर मैं विटामिन ए की बात करूं तो इसकी डिफिशियंसी की वजह से नाइट ब्लाइंडनेस होती है और इसका जो है केमिकल नेम भी आप कह सकते हो या साइंटिफिक नेम आप कह सकते हो, वो क्या है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे, ठीक है ना। और रहा सवाल यहां पे विटामिन डी का, तो अगर मैं विटामिन डी की बात करूं, विटामिन डी की डिफिशियंसी की वजह से कौन सी डिजीज होती है ये आपको याद रख लेना, पॉइंट इंपॉर्टेंट है। विटामिन डी की डिफिशियंसी की वजह से दो टाइप की डिजीज होती है, एक तो रिकेट्स और दूसरा ऑस्टोमलेशिया। अगर मैं रिकेट्स की बात करूं तो रिकेट्स चिल्ड्रंस में होती है और ऑस्टोमलेशिया एडल्ट्स में होती है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, आपको याद रख लेना है। विटामिन डी की डिफिशियंसी की वजह से दो डिजीज होती है, एक तो रिकेट्स और दूसरा ऑस्टोमलेशिया। रिकेट्स की अगर मैं बात करूं वो जो है चिल्ड्रंस में होती है और ऑस्टोमलेशिया एडल्ट्स में होती है। और विटामिन डी की अगर मैं बात करूं, इसे सनशाइन विटामिन के नाम से भी जाना जाता है और इसकी प्राप्ति जो है वो कहां से होती है, ये हमारी बॉडी को जो है सनलाइट से मिलता है, ये आपको याद रख लेना है।
और ये जो है हमारी हड्डियों को मजबूती देता है, ये आपको याद रख लेना है। पॉइंट सारे के सारे इंपॉर्टेंट थे, I hope कि आपने सारे के सारे पॉइंट नोट कर लिए होंगे, अपने जहन में बिठाते होंगे। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number ten की अगर मैं बात करूं, दसवें प्रश्न की अगर मैं बात करूं, यहां पे आप देख सकते हो दसवां प्रश्न क्या कह रहा है, which of the following is a star. तो आपको बताना है कि इनमें से जो है स्टार की कैटेगरी में कौन सा इंक्लूड किया जाता है। देखिए सबसे पहले अगर मैं यहां पे बात करूं अर्थ की, तो अर्थ को जो है ब्लू प्लेनेट के नाम से भी जाना जाता है, अर्थ को जो है वाटरी प्लेनेट के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है ना। और यहां पे अगर मैं वेनस की बात करूं, वेनस को जो है मॉर्निंग इवनिंग स्टार के नाम से जाना जाता है। और सन जो है आपने ये बचपन में भी पढ़ा होगा और टेंथ में भी बहुत सारे लोगों ने पढ़ा होगा, सन इज अ स्टार, ठीक है ना। तो सन को जो स्टार भी कहा जाता है। तो यहाँ पे हमारा जो है ए पार्ट हमारा राइट आंसर होगा, सन हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए next question, that is question number 11, states with the longest coast line. आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सी स्टेट है जहां पे सबसे ज्यादा कोस्ट लाइन देखने को मिलती है, महाराष्ट्र, गुजरात, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु। तो यहां पे अगर मैं बात करूं ए पार्ट की, सॉरी ए पार्ट हमारा नहीं होगा, गुजरात होगा, बी पार्ट। गुजरात की अगर मैं बात करूं तो गुजरात एक ऐसी स्टेट है जहां पे लार्जेस्ट या लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन आप कह सकते हो, ये जहां पे देखने को मिलती है। तो गुजरात बी पार्ट इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number 12, the first battle of Panipat was fought in the year. आपको बताना है जो पानीपत का पहला युद्ध है वो कब लड़ा गया, किस वर, साल में वो लड़ा गया, 1761, 1516, 1526 या 1556। तो यहां पे अगर मैं बात करूं तीसरे ऑप्शन की, that is 1526 हमारा राइट आंसर होगा। और जो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत है बाबर एंड इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ी गई, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया, मात दे दी। और साथ ही साथ यहाँ पे उसने इंडिया में क्या किया, मुगल सल्तनत जो है एस्टेब्लिश की, मुगल शासन यहाँ पे स्टार्ट हुआ after first battle of Panipat, जो कि बाबर एंड इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ी गई थी 1526 को। और सेकंड बैटल ऑफ पानीपत, ठीक है ना, पानीपत का दूसरा युद्ध कब लड़ा गया था, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number 13 की अगर मैं बात करूं, where is the longest railway platform in the world. तो यहां पे आपको बताना है कि वर्ल्ड में लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म कहां पे देखने को मिलता है, लेह, न्यूयॉर्क, चाइना या गोरखपुर। तो एज पर ऑप्शन यहां पे आपको राइट ऑप्शन चूज करना है। यहां पे अगर मैं डी पार्ट की बात करूं, गोरखपुर हमारा राइट आंसर होगा, डी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा।
इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number 15। पंद्रहवें प्रश्न की अगर मैं बात करूं, at which place did Gautam Buddha attain Mahaparinirvana. देखिए ये जो टर्मिनोलॉजी है ये आपको नोट कर लेना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है। महापरिनिर्वाणा किसको कहते हैं, ठीक है ना। जब अगर मैं गौतम बुद्धा की बात करूं, 1563 बीसी में जो है इसकी पैदाइश हुई है, कहां पे, लुम्बिनी में इसकी पैदाइश हुई है। लेकिन अगर मैं इसके एनलाइटमेंट की बात करूं, इसने जो है नॉलेज कब हासिल की, नॉलेज की प्राप्ति कब की, उस टर्म को क्या कहते हैं, इसकी एनलाइटमेंट को कहते हैं निर्वाणा, ठीक है ना। और यहां पे अगर मैं बात करूं, यहां पे अगर मैं बात करूं किसकी, गौतम बुद्धा के डेथ की, तो उस टर्मिनोलॉजी को क्या कहते हैं, क्या कहते हैं और या उसकी डेथ को क्या कहते हैं, महापरिनिर्वाणा। तो गौतम बुद्धा की डेथ कहां पे हुई है, कुशीनगर में हुई है, ये आपको याद रख लेना है। बी पार्ट यहाँ पे राइट आंसर होगा, कुशीनगर हमारा राइट आंसर होगा। और यहाँ पे आपके लिए और भी कुछ मैं क्वेश्चन रख रहा हूं, आपको मुझे बताना है गौतम बुद्धा ने अपना पहला सरमन कहाँ पे दिया और यहाँ पे इससे जो नॉलेज हुई, निर्वाणा हासिल हुई, प्राप्ति हुई, एनलाइटमेंट हुई, ठीक है ना, नॉलेज की प्राप्ति हुई, वो कहाँ पे हुई वो तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन अंडर the, ठीक है ना, किस ट्री के नीचे हुई और किस नदी के किनारे, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये आपके लिए क्वेश्चन है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन के हम आ जाते हैं। आज की क्लास बेसिक क्लास थी, सारे के सारे क्वेश्चन आपको करने हैं और जो होमवर्क मैं आपको र-, आपके लिए रख रहा हूं उसके साथ, ठीक है ना, उसको भी आपने टारगेट में इंक्लूड करना है। जो भी मैंने आपके लिए होमवर्क रखा है उसे याद रख लेना। वीडियो के एंड में हर एक जो है, अ, होमवर्क का आपको आंसर मुझे करना है। यहाँ पे अगर मैं सोलहवें प्रश्न की बात करूं, क्वेश्चन नंबर 16 की अगर मैं बात करूं, the third planet of the solar system is called. आपको बताना है जो सोलर सिस्टम है उसमें जो तीसरा प्लेनेट है वो कौन सा है। देखिए यहां पे अगर मैं सोलर सिस्टम की बात करूं तो इसमें टोटल पहले की अगर मैं बात करूं, ओरिजिनली इसमें 9 प्लैनेट्स देखने को मिलते थे, लेकिन फिर क्या हुआ, फिर एक प्लेनेट को जो है प्लेनेट की कैटेगरी से हटाया गया, वो था प्लेटो, ठीक है ना, तो उसे जो है यहाँ पे हटाया गया। और प्रेजेंटली यहाँ पे अगर मैं बात करूं प्लैनेट्स कितने हैं, 8 प्लैनेट्स हैं। तो इनके रिगार्डिंग बहुत कुछ फैक्टर्स होते हैं, वो आपको याद रख लेने हैं, हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं, स्पेशली indian army में। और यहाँ पे आपसे क्या पूछा गया, यहाँ पे आपसे पूछा गया है जो प्लेनेट की जो कैटेगरी है, इसकी जो फैमिली है, तो तीसरा प्लेनेट कौन सा है, मार्स, वेनस, अर्थ या जुपिटर। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं अर्थ की, तो अर्थ जो है तीसरा प्लेनेट है, सी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। और यहाँ पे आपको मैंने पहले ही बताया अर्थ को जो है ब्लू प्लेनेट के नाम से भी जाना जाता है, वाटरी प्लेनेट के नाम से भी जाना जाता है। और अगर मैं जुपिटर की बात करूं, जुपिटर को जो है गैंट प्लेनेट के नाम से भी जाना जाता है और जो है बिगेस्ट प्लेनेट भी कंसिडर किया जाता है। और वेनस को मॉर्निंग इवनिंग आपको पता है, और मार्स को किस नाम से जाना जाता है ये आप मुझे बताओगे, आपके लिए कमेंट है।
इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 की अगर मैं बात करूं, which is the vitamin that is not found in egg. आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सा विटामिन है जो कि अंडे में नहीं देखने को मिलता है। Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. तो यहां पे आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। विटामिन सी की अगर मैं बात करूं, ये जो है अंडे में नहीं देखने को मिलता है, ठीक है ना। विटामिन सी जो है अंडे में नहीं देखने को मिलता है। जितने भी खट्टे चीजें होते हैं उनमें विटामिन सी देखने को मिलता है। और बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि विटामिन सी जो है सबसे ज्यादा किसमें देखने को मिलता है। देखिए ये क्वेश्चन यहाँ पे नोट कर लेना, बहुत बार पूछा गया है। अगर मैं आपको ऑप्शन दूं, यहाँ पे पहला ऑप्शन दूं मैं आपको आंवला, ठीक है ना, दूसरा ऑप्शन मैं आपको दूं लीमन। तो मैंने आपको क्या कहा, मैंने आपको कहा कि जो विटामिन सी है ये खट्टी चीजों में पाया जाता है और आंवला भी खट्टी चीज है और जो लेमन है वो भी खट्टी चीज है। तो विटामिन सी इन दोनों में देखने को मिलता है। लेकिन कभी कभार क्वेश्चन पूछा जाता है इनमें से विटामिन सी की मात्रा जो है सबसे ज्यादा किसमें देखने को मिलती है, तो वहां पे आंवला भी होगा, लेमन भी होगा। तो आप परेशान हो जाओगे कि किसमें देखने को मिलता है। आंवला भी खट्टी चीज है, लेमन भी खट्टी चीज है, लेकिन विटामिन सी की जो मात्रा है सबसे ज्यादा आंवला में पाई जाती है। ये आपको याद रख लेना, कभी कभार क्वेश्चन आपके काम आएगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number 18, what is the chemical formula of methane. तो आपको बताना है कि मीथेन की केमिकल फार्मूला क्या है। C H, sorry, C two H two, C two H two O, C H four, C two H eight. तो यहां पे अगर मैं मीथेन की बात करूं और इसकी केमिकल फार्मूला की बात करूं, that is C H four जो है मीथेन की केमिकल केमिकल फार्मूला है, ये आपको याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं हम 19वें प्रश्न की तरफ, a magnet has how many poles. तो पोल्स के बारे में आपने देख जाना होगा, आपको पता होगा, इसके रिगार्डिंग आपको नॉलेज होगी। अगर मैं मैग्नेट की बात करूं तो मैग्नेट में कितने प्रकार के पोल्स देखने को मिलते हैं, इसमें दो प्रकार के पोल्स देखने को मिलते हैं। Two types are, two types of poles are present in magnet, one is north pole and another is south pole, ठीक है ना। तो डी पार्ट दो हमारा राइट आंसर होगा, ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number 20 की अगर मैं बात करूं, which of the following metal is hard. आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सा मेटल है जो कि हार्ड है, आयरन, गोल्ड, टंगस्टन या प्लेटिनम। तो यहां पे अगर मैं बी पार्ट की बात करूं, टंगस्टन हमारा राइट आंसर होगा, ये आपको याद रखना है। दरअसल ये बी पार्ट नहीं है, सी पार्ट होना चाहिए, लेकिन मैनेज कर लेना, यहां पे आपको टंगस्टन याद रख लेना है।
इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number 21, which metal is also called future metal. आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सा मेटल है जिसे फ्यूचर मेटल के नाम से जाना जाता है, कॉपर, गोल्ड, आयरन या नन ऑफ these. तो यहाँ पे डी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा, क्योंकि अगर मैं फ्यूचर मेटल की बात करूं तो टाइटेनियम को जो फ्यूचर, टाइटेनियम को जो है फ्यूचर मेटल के नाम से जाना जाता है, जो कि ऑप्शन में नहीं है। That is why none of these हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number 22, who gave the slogan जय जवान जय किसान। तो जय जवान जय किसान का नारा किसके द्वारा दिया गया है? लाल बहादुर शास्त्री, एम के गांधी, एस सी बोस या इकबाल। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं सबसे पहले इकबाल की, तो आपको पता होगा सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा किसके द्वारा कहा गया है? मोहम्मद इकबाल के द्वारा। और do or die जो स्लोगन है ये किसके द्वारा दिया गया है? एम के गांधी के द्वारा। और जय जवान जय किसान की अगर मैं बात करूं, ये जो नारा है लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा दिया गया है, तो ए पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। और एस सी बोस के द्वारा कौन सा स्लोगन दिया गया है, कौन सा नारा दिया गया है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे, ठीक है ना। मेरी आदत है मैं होमवर्क सब हूं, तो आपको भी क्या करना है, आज आपको हर एक होमवर्क का मुझे आंसर देना है, ये आपको याद रख लेना है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 23 की अगर मैं बात करूं, who is known as iron man of India, लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है, ये आपको बताना है, ठीक है ना। लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? बाल गंगाधर तिलक, सरदार पटेल, एम के गांधी या नन ऑफ these. तो देखिए अगर मैं एम के गांधी की बात करूं, एम के गांधी को फादर ऑफ नेशन के नाम से भी जाना जाता है, इसे जो है बापू के नाम से भी बाबू के सॉरी बापू, ठीक है ना, बापू के नाम से इसे जाना जाता है, बाबू नहीं बापू, बापू के नाम से भी जाना जाता है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूं सरदार वल्लभ भाई पटेल की, तो इसे जो है आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, ये आपको याद रख लेना है, ठीक है ना। तो इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number 24, AIDS affects which of the following part भी आप कह सकते हो या इस तरह से कह सकते हो। तो यहाँ पे आपको नोट डाउन कर लेना है। सबसे पहले एड्स की फुल फॉर्म क्या होती है? एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम, ये जो है एड्स की फुल फॉर्म होती है। और एड्स जो है जिस वायरस से ये होता है उसको क्या कहते हैं? उसे एचआईवी कहते हैं। और एड्स जो है ये आपको याद रख लेना है, ये जो है इम्यून सिस्टम को इफेक्ट करता है, इम्यूनिटी सिस्टम को इफेक्ट करता है, कमजोर करता है। ये प्रश्न आपको याद रख लेना है। किडनी की अगर मैं बात करूं, किडनी जो है ब्लड को प्योरीफाई करने में जो है काम आती है, ये आपको याद रख लेना है। और लंग्स जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम का मेन ऑर्गन कहलाता है, ये आपको याद रख लेना है।
इसके बाद हमारा जो आखिरी प्रश्न है that is question number 25, which gas is responsible for global warming. तो आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सा गैस है जो कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए इंपॉर्टेंट है। कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या नन ऑफ दीज। आप कह सकते हो कि रेस्पॉन्सिबल है जिसकी वजह से जो है ग्लोबल वार्मिंग होती है। किस गैस की कंसंट्रेशन ज्यादा होने की वजह से ग्लोबल वार्मिंग होती है, वो है carbon dioxide, that is A part हमारा राइट आंसर होगा। ये प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आई होप कि सभी प्रश्न आपने ठीक किए होंगे। आई थिंक मैंने आपको 30 प्रश्न बताया था, लेकिन यहाँ पे हमने 25 ही प्रश्न किए। तो आपको बताना है कि 25 में से आपके कितने सही गए, लेकिन जो मैंने आपको कमेंट में बताया, एक्स्ट्रा पॉइंट्स जो मैंने आपको बताई, वो मिला के हमने 30 प्रश्न सारे के सारे किए हैं। और जो भी मैंने आपके लिए होमवर्क रखा है वो आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपको कितने क्वेश्चन आए, कितने आपने सही किए, और साथ ही साथ जो मैंने आपके लिए होमवर्क रखा है वो आपको मुझे आंसर्स पा सको। आई होप कि आपको आज की क्लास जो है पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। चैनल पे जितने भी लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।